राम राम किसान भाइयों, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना में जो आपको छः हजार रुपये वार्षिक मिलते हैं, उसका Status देखने का प्रोसीजर में बदलाव किया गया है। पहले आपकी पीएम किसान आईडी या रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर कोई भी आपके Status को देख सकता था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। क्या बदलाव हुआ है और एक किसान अपने मोबाइल से ही आई हुई सभी किस्तों की जानकारी कैसे देख सकता है, इस वीडियो में यही सब देखने वाले हैं। जय हिंद, जय जवान, जय किसान। आप देख रहे हैं GYANODAY GYAN. किसानों से संबंधित ऐसी ही जानकारी वाले वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस जरूर कर लें। पीएम किसान आईडी का Status पाने के लिए आपने गूगल पर या किसी भी ब्राउजर पर जाके पीएम किसान डालकर सर्च करना है। जैसे ही आप पीएम किसान डालकर सर्च करेंगे, यहाँ पर मैं डाल देता हूँ पीएम किसान। पीएम किसान जैसे ही आपने डाला तो यहाँ पर देखिए PM kisan dot G O V dot in की वेबसाइट आ जाएगी। यहाँ पर इसको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो वह आपको पीएम किसान की ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके जाएगा। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक नई चीज़ इन्होंने जोड़ी गई है कि आप स्कैन करके भी ये चीज़ें यहाँ पर सर्च कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ का क्यूआर दिया गया है, scan enter and connect, know your about e K Y C. यदि अपने केवाईसी के बारे में जानकारी करना है तो इसको इसको स्कैन करेंगे फर्स्ट वाले को, तो आप अपना केवाईसी का Status देख सकते हैं कि केवाईसी हुआ है या नहीं। नो योर Status, अपना Status किस्तों के बारे में जानकारी हासिल करना है तो बीच वाले को स्कैन करेंगे। यदि जो पीएम किसान का मोबाइल ऐप है उसको डायरेक्ट डाउनलोड करना है तो सबसे नीचे वाले पर स्कैन करेंगे। यदि ये सब नहीं करना चाहते हैं, स्कैन का सिस्टम आपको नहीं पता है, तो आप इसको क्रॉस करके हटा दीजिए। और यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर पिंक कलर का new know your status option दिया गया है, नया मोड, इसको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए इंटर रजिस्ट्रेशन नंबर का बॉक्स है। यहाँ पर आपने रजिस्ट्रेशन नंबर, जो पीएम किसान का रजिस्ट्रेशन नंबर है वह यहाँ पर डालना है। यदि आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर पता नहीं है तो ऊपर नो योर रजिस्ट्रेशन नंबर से भी आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर जान सकते हैं। इसके लिए आपने मोबाइल नंबर आपको पता होना चाहिए कि कौन सा मोबाइल नंबर आपके इस पर पीएम किसान में जुड़ा हुआ है, लगा हुआ है। यदि उसको आप पता है तो रजिस्ट्रेशन नंबर आप प्राप्त कर सकते हैं। यदि आपको मोबाइल नंबर भी नहीं पता है, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर भी नहीं पता है, तो आप अपने पटवारी से संपर्क करके रजिस्ट्रेशन नंबर ले सकते हैं और उसको अपना नोट करके कहीं भी रख लें, वो हमेशा एक ही रहता है, तो उसको यहाँ पर डाल के अपना रजिस्ट्रेशन नंबर चेक किया जा सकता है। जो बदलाव हुआ है इसमें, पहले क्या होता था, कोई भी आपका रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर आपका Status देख सकता था, लेकिन अब इन्होंने OTP will be send your e KYC, यानी कि आपने जो ई केवाईसी कराया था जिसमें जो फ़ोन नंबर लगाया था उस फ़ोन नंबर पर एक ओटीपी आएगा। उस फ़ोन नंबर का ओटीपी डालने के बाद तभी आप Status को देख सकते हैं। मैंने एक किसान का यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर देखिए M P two three five इस तरीके से डालकर गेट डाटा पर क्लिक कर दिया है। जैसे ही गेट डाटा पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ग्रीन कलर में ये नोट होके आ जाता है कि OTP has been send at mobile number. आपका जो मोबाइल नंबर लगा हुआ है उसके लास्ट के फोर फिगर यहाँ पर दिखाई देते हैं, चार नंबर लास्ट के हैं, जिससे आपको पता चल जाएगा कि किस नंबर पर ओटीपी आया है। जो ओटीपी आया है उसको इंटर ओटीपी वाले बॉक्स पर यहाँ पर डाल देंगे। तो हमारा ओटीपी आने वाला है, थोड़ा सा समय भी ले सकता है। आप अपने मोबाइल के मैसेज बॉक्स में ओटीपी को चेक कर लें। जैसे ही ओटीपी आ जाएगा, सिक्स फिगर का ओटीपी आएगा, उसको मोबाइल जो इंटर ओटीपी का बॉक्स यहाँ पर है उस पर फिल कर देना है। ये सिक्योरिटी के पर्पस से शासन ने व्यवस्था जोड़ी गई है कि किसान अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालकर अपना Status स्वयं देख पाए, कोई और उसका Status नहीं देख पाए, कितना किस्त आया है, कौन सी बैंक में आया है। ये देखिए हमारा यहाँ पर आ गया है, फोर फिगर का यहाँ पर ओटीपी आएगा, फोर फिगर का ओटीपी डाल दिया है हमने। तो ये देखिए आपका सारा Status यहाँ पर खुल गया है। अकाउंट डिटेल्स जिसमें payment status, Aadhaar based mode है पेमेंट का, और कब आपकी किस्त, लास्ट किस्त जो आती है वो सबसे पहले यहाँ पर दिख गई है, यानी कि 22 में इनकी किस्त आई थी, 21 लास्ट इसके बाद किस्त नहीं आई है। तो इनका कुछ ना कुछ प्रॉब्लम ये है। ये देखिए, इसमें तीन चीज़ें आपकी आवश्यक होना है, लैंड सीडिंग, ई के वाई सी और आधार बेस्ड अकाउंट नंबर। इन इस किसान का Aadhaar bank account seeding status no दिखा रहा है, इसलिए इनकी किस्तों को रोका गया है। यानी कि इस किसान को बैंक में जाके अपने आधार को अपडेट कराना होगा, तभी आप इनकी किस्तें शुरू हो पाएंगे। इस तरीके से आप देख लें यहाँ पर कि तीनों पर यस टिक लगा होना चाहिए, तभी आपकी किस्तें आएंगे। एलिजिबल Status पर जैसे क्लिक करेंगे तो सारी चीज़ों पर यदि ग्रीन टिक लगा है तभी किस्तें आपकी आएंगी। तो इस तरीके से ये जो प्रोसीजर में बदलाव हुआ था वो मैंने आपको बता दिया है। इस तरीके से सभी किसान अपना Status देख सकते हैं। यदि कोई प्रॉब्लम हो तो फिर भी यदि आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है Status चेक करने में तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें, आपकी ज़रूर हेल्प करी जाएगी। Thank you for watching, have a nice day.